तीसरी लहर के संकेत, देश में corona का कहर शुरू, बीते 24 घंटे में तेरह हज़ार एक सौ चौवन मरीज, omicron के मामले में भी हजार के करीब। corona के नए वेरिएंट omicron के सामने आने के बाद से संक्रमण की रफ्तार तेज हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा गुरुवार को जारी आंकड़े के अनुसार बीते 24 घंटे में तेरह हज़ार एक सौ चौवन नए मामले दर्ज किए गए हैं, जो कि कल की तुलना में लगभग चार हज़ार अधिक हैं। वहीं इस दौरान दो सौ अड़सठ लोगों की मौत दर्ज की गई है। नया साल 2022 के दस्तक देने से पहले coronavirus के नए वेरिएंट omicron ने लोगों के जश्न को फीका कर दिया है। जिस रफ्तार से corona के मामले बढ़ रहे हैं, उससे लग रहा है कि corona की तीसरी लहर ने या तो दस्तक दे दी है या देने वाली है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा गुरुवार को जारी आंकड़े के अनुसार बीते 24 घंटों में तेरह हज़ार एक सौ चौवन नए मामले दर्ज किए गए हैं, जो कि कल की तुलना में लगभग चार हज़ार अधिक हैं। वहीं इस दौरान दो सौ अड़सठ लोगों की मौत दर्ज की गई है। बता दें कि देश के बुधवार को corona के नौ हज़ार एक सौ पचानवे मामले सामने आए हैं। इसके अलावा देश में omicron संक्रमितों की कुल संख्या की बात करें तो यह नौ सौ इकसठ हो गई है, जिनमें कि दिल्ली दो सौ तिरसठ मरीजों के साथ पहले स्थान पर है, वहीं महाराष्ट्र दो सौ बावन मरीजों के साथ दूसरे स्थान पर है। सात राज्यों में नाइट कर्फ्यू का ऐलान। corona और omicron वेरिएंट के बढ़ते मामलों को देखते हुए कई राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, हरियाणा, गुजरात और मध्य प्रदेश ने रात का कर्फ्यू लगा दिया है और कोविड प्रोटोकॉल के नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। मुंबई में धारा एक सौ चवालीस लागू। महाराष्ट्र पुलिस ने राजधानी मुंबई में धारा 144 लागू कर दिया है। धारा 144 लगाने के बाद अब महानगर में न्यू ईयर सेलिब्रेशन के दौरान पुलिस ने 30 दिसंबर से 7 जनवरी तक restaurant, hotel, bar, pub, resort और क्लब सहित किसी भी बंद या खुली जगहों में नए साल के जश्न पार्टियों पर रोक लगा दी है। मुंबई में बयासी फीसदी की रफ्तार से बढ़े corona के मामले। मुंबई में corona के रोजाना मामले डराने लगे हैं। बीते 24 घंटे में यहाँ 2510 लोगों की corona रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इस दौरान दो सौ इक्यावन लोग ठीक हुए हैं। इससे पहले यहाँ मंगलवार को 1377 लोग corona संक्रमित पाए गए थे। ऐसे में दो दिन में corona के रोजाना मामलों में आई लगभग दोगुनी उछाल बयासी फीसदी तेजी से ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। इसी के साथ मुंबई में corona महामारी शुरू होने के बाद से अब तक कुल सात लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ आठ केस आ चुके हैं, जबकि एक्टिव केसों की संख्या आठ हज़ार साठ है। मुंबई में कुल सोलह हज़ार तीन सौ पचहत्तर मौतें हुई हैं। शहर में फ़िलहाल रिकवरी रेट सत्तानवे फीसदी पर बना हुआ है।